हार के बाद चलका राहुल का दर्ड बोले समझ नहीं आ रहा क्या बोलूं इंडियन प्रीमियर लिग आईपी एल दो हजार इकीस में सूमवार को पंजाब किंग्स को कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ एक तरफा मुकाबले में पांच विकेट से हार का सामना करना पढ़ा आहमदाबाद के नरेंद्र मूदी स्टेडियम में खेले गए इस मैच में हार के बाद पंजाब किंग्स के कप्तान केल राहुल का दर्ब चलका और उन्होंने कहा कि समझ में नहीं आ रहा है कि इस हार के बाद क्या बोलूं मेच के बाद राहुल ने कहा हार कभी भी आसान नहीं होती है समझ में नहीं आ रहा है कि क्या बोलूं हमें नई पिच को बेहतर तरीके से अड़ैप्ट करना चाहिए था हम बैड के साथ बेहतर प्रदर्शन कर सकते थे उमीद करता हूँ कि खिलाडी इसे बेहतर प्रदर्शन करेंगे कुछ सौफिट डिसमिसल ने हमारी मुश्किलें बढ़ा दी हमें इस हार को भुला कर अपने सिर उंटा रखना होगा और आगे कोशिश करते रहना होगा उन्होंने आगे कहा रविवाद बिशनोई का क्याच शांदार था जब आपके पास जोन टी रोट्स जैसा कोच होता है तो खिलाडियों की फीलिंग बेहतर होती है वह हमारा मुश्किल टेस्ट लेते हैं और देखते हैं की लड़की कैसे रेयक कर रहे हैं उमीद करता हूँ की हम साथ में आगे बढ़ेंगे और बेहतर होते जाएंगे